नमस्कार बच्चों, this is Ram Bishnoi and you are watching Geography Guru. जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये हमारी आज की वर्कशीट नंबर दो रहेगी जिसको हम डिस्कस करने वाले हैं। हमारा सब्जेक्ट रहेगा एसएसटी सामाजिक विज्ञान, जिसमें हम हिस्ट्री का पहला चैप्टर फ्रांसीसी क्रांति है उसको जारी रखने वाले हैं। आज की दिनांक रहेगी 8 अप्रैल 2021। पिछली वर्कशीट में भी हमने फ्रांसीसी क्रांति के बारे में बात की थी। ये जो चैप्टर है आपका हिस्ट्री का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, सबसे इजी चैप्टर है, खूब मजा आने वाला है इसको समझने में। पिछली वर्कशीट में हमने बात की थी कि फ्रांस की जब क्रांति हुई थी तो वहाँ का समाज कैसा था। उस वक्त फ्रांस का समाज तीन वर्गों में बंटा हुआ था, प्रथम स्टेट, द्वितीय स्टेट और तृतीय स्टेट में। और साथ ही साथ वो जो वर्ग थे वहाँ पर एक गड़बड़ थी। गड़बड़ ये थी कि जो तृतीय स्टेट था उसे सभी टैक्स देने होते थे और प्रथम और द्वितीय स्टेट थे वो मजे करते थे, यानी कि उन्हें कोई टैक्स नहीं देना होता था। यहीं पर जो तृतीय स्टेट था उसके हालात भी बुरे थे, दूसरा टैक्स भी वही दे, तो ये एक गुस्से का, नाराज़गी का एक बड़ा कारण था। उसके साथ साथ हमने ये भी बात की थी कि वहाँ उस वक्त फ्रांस की क्रांति के समय लुई सिक्सटीन, लुई सोलहवां वहाँ का सम्राट था, वो भी बड़ा निकम्मा आदमी था। चलिए उसी कहानी को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि फ्रांस की क्रांति के कारण क्या थे और इसकी शुरुआत कैसे हुई थी। तो फ्रांस की क्रांति के बहुत सारे कारण थे। सबसे पहले हम सामाजिक कारण की बात करें तो पहला कारण था कि सामाजिक भेदभाव होता था। सामाजिक भेदभाव का अर्थ है कि समाज के कुछ वर्ग के लोगों को कुछ स्पेशल अधिकार प्राप्त थे, जैसे कि कुलीन वर्ग हैं, पादरी वर्ग हैं, उनको कई जन्म आधारित विशेष अधिकार प्राप्त थे, जबकि इस प्रकार के कोई अधिकार तृतीय स्टेट के लोग जैसे किसान हो गए, मजदूर हो गए या कारीगर हो गए, उनको प्राप्त नहीं थे। तो सामाजिक भेदभाव के कारण लोगों में ये गुस्सा था कि हमारे साथ ही ऐसा क्यों। दूसरे ये था कि जन्म आधारित विशेषाधिकार, ये भी उसी में आता है कि समाज जो था फ्रांस का उस वक्त तीन वर्गों में बटा हुआ था, प्रथम स्टेट, द्वितीय और तृतीय। जो प्रथम और द्वितीय स्टेट थे उन्हें जन्म पर आधारित ही कुछ स्पेशल राइट्स मिले हुए थे, विशेष अधिकार। जैसे उनमें से सबसे महत्वपूर्ण था कि प्रथम और द्वितीय स्टेट में अगर किसी का जन्म हो गया तो आप भाई मौज लीजिए, आपको कोई टैक्स नहीं देना, आपको कोई लगान नहीं देना, बस आपको सिर्फ मज़े करने। तृतीय स्टेट का मतलब ये था कि आपको सारे टैक्स देने हैं, जब भी गड़बड़ होगी सब कुछ आपको ही कर्जा चुकाना है, जबकि उन्हीं की तरफ सबसे कम ध्यान दिया जाता था। तो ये पहला सामाजिक कारण था। इन दोनों कारणों को आप एक साथ भी लिख सकते हो, सामाजिक भेदभाव में ही आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हो। ओके, तो ये सामाजिक कारण हो जाएगा कि उसके कारण जो जनता थी वो खुश नहीं थी, राजा से खुश नहीं थी, सम्राट से, और बस मौके की तलाश में थे कि कब मौका मिले और हम गद्दी से सम्राट को उतार दें। दूसरे थे राजनीतिक कारण। राजनीतिक कारण में एक पहला कारण था कि कमजोर शासन। उस वक्त लुई सोलहवां क्या था? वहाँ का सम्राट था, यानी कि वहाँ के राजा थे, किंग थे, और वो एक कमज़ोर शासक थे। उनका प्रशासन पर कोई नियंत्रण नहीं था, ना तो उन्होंने कोशिश की जनता की स्थितियों को सुधारने की, साथ ही साथ उनकी कमज़ोर नीतियों के कारण, जो नीतियाँ थी उनके कारण फ्रांस लगातार युद्धों में उलझा रहा था। युद्धों में उलझा रहने का मतलब कि पड़ोसियों के साथ युद्ध कर लिया, एक के साथ खत्म हुआ, दूसरे के साथ कर लिया। उसके साथ साथ सरपंची करने का बड़ा शौक था इनको, मतलब बिना बात की पंचायती। और उस चौधर के चक्कर में ये अमेरिका में भी युद्ध में जा कूदे। अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम का युद्ध चल रहा था और भाई इनको जाने की क्या जरूरत थी, ये वहां पर गए और युद्ध में जाकर के फंस गए बिना बात के। तो जो नीतियां थी और कमजोर शासन था वो भी एक बड़ा कारण था फ्रांस की क्रांति का, क्योंकि जनता को लगता था कि हमारा कुछ नहीं हो सकता, अगर हम क्रांति करेंगे तभी कुछ हो सकता है। उन्हें लग रहा था कि हमें मरना है, लड़के मरे तो बेहतर है, क्योंकि वैसे भी ये निकम्मा राजा जो है वो हमारा कुछ भी भला नहीं करने वाला है। तो ये हो गए राजनीतिक कारण। उसके साथ साथ आर्थिक कारण थे। आर्थिक कारण में था जो राजकोष था, यानी कि शाही खजाना जो था वो खाली हो चुका था। खाली होने के कई सारे कारण थे, उनमें से एक बड़ा कारण ये था कि जो वर्साय का महल था उसके ऊपर बहुत सारा खर्चा किया जाता था। इनकी एक महारानी थी मेरी अंताइतेन, वो बहुत सारा खर्चा करती थी और उसके कारण राजकोष था खाली होना ही था। एक और कारण भी था राजकोष को खाली होने का कि जो ये लगान इकट्ठा करते थे वो बड़ा गलत सा सिस्टम था। ये प्रथम और द्वितीय स्टेट से तो लगान इकट्ठा नहीं करते, पैसा तो उनके पास था, उनसे लगान नहीं देते थे और जिनसे लगान लेते थे उनके पास पैसा नहीं था, तो राजकोष तो खाली होना ही था। तो राजकोष खाली होने के कारण भी एक तरीके से ये हुआ कि सारा गड़बड़ हो गया, क्योंकि जो भी कर्मचारी थे, सैनिक थे, उनको वेतन देने के भी लाले पड़ गए। दूसरे थे युद्ध की वजह से कर्ज, कि राजकोष तो खाली हुआ वो हुआ, खजाना खाली हुआ वो हुआ, साथ साथ इन्हें कर्ज लेना पड़ा, साहूकारों से, दूसरे देशों से कर्ज लेना पड़ा। इसके कारण भी हालात थे वो बड़े खराब हो चुके थे, यानी कि खर्चे निकालने बड़े मुश्किल हो गए, देश कहाँ से चलता इनसे। जीविका संकट एक और समस्या खड़ी हो गई, वो आर्थिक संकट में ही जो हम लिखेंगे यहाँ पे आर्थिक कारणों में। जीविका संकट का अर्थ ये है कि उस समय फ्रांस की जनसंख्या में वृद्धि हुई, लेकिन वहाँ पर अनाज के उत्पादन में वृद्धि नहीं हुई, क्योंकि जनसंख्या बढ़ने का मतलब है ज़्यादा लोग मतलब ज़्यादा पेट, ज़्यादा पेट मतलब ज़्यादा खाने वाले, यानी ज़्यादा अनाज चाहिए, लेकिन अनाज के उत्पादन में वृद्धि नहीं हुई। और एक गड़बड़ और भी हो गई। सत्रह सौ नवासी की क्रांति से पहले लगातार तीन वर्षों पर तीन वर्षों तक अकाल के कारण, सूखे के कारण, ओलावृष्टि के कारण फसलें बर्बाद हो जाती है। असर क्या हुआ? महंगाई बढ़ जाती है।
ब्रेड लोगों को खाने के लिए नहीं मिल पाता है, भूखमरी के हालात हो जाते हैं। इसे बोलते हैं जीविका संकट। जीविका मतलब जीवन का संकट पैदा हो गया कि भाई कल की दूर की छोड़ो, जीने के भी लाले पड़ गए थे। और ऐसे हालात में लोगों को लगा कि मरना है, भूख मर के मरेंगे या फिर हमें लड़ के मरना है। तो उन्होंने सोचा कि लड़ा जाए, इस बार कुछ बदला जाए। ओके, तो ये कारण थे आर्थिक कारण। उसके साथ साथ दार्शनिकों की भी भूमिका रही। यहाँ पे जैसे आपके एक क्वेश्चन जो आएगा एग्जाम में फाइव मार्क्स का कि फ्रांस की क्रांति के कारण क्या थे, तो अगर आप कंफ्यूज हो जाओ कौन से आर्थिक है, कौन से सामाजिक है, कौन, कौन से राजनीतिक है, तो टेंशन नहीं लेनी, सारे लिख दोगे, अपने आप एग्जामिनर अलग कर लेगा। ओके, अगर आर्थिक कारण आए और वहां पर भी कंफ्यूज होते हो तो आप भी सारे लिख सकते हो, ऑटोमेटिक है वो फाइंड आउट हो जाएंगे। Okay, need not to worry, इतना भी टेंशन नहीं लेना। उसके बाद चौथा जो कारण था फ्रांस की क्रांति का वो था दार्शनिकों की भूमिका। दार्शनिक मतलब फिलोसफर, जो अच्छे नए विचार देते हैं। ओके, तो लोगों को जन्म आधारित विशेषाधिकार के खिलाफ जागरूक किया इन दार्शनिकों ने। क्या किया कि बड़े बड़े विचार दिए, कई सारी पुस्तकें लिखी और उनमें से उन्होंने एक चीज़ का विरोध किया। लोगों को इस चीज़ के लिए विरोध किया कि ये जो कुलीन वर्ग है, पादरी वर्ग है, इनको कोई देवीय शक्तियां प्राप्त नहीं है, सब लोग एक बराबर है, इनको स्पेशल राइट्स क्यों मिला हुआ है। तो लोगों में भी ये बात अवेयर हुई, जागरूकता फैली कि भाई टैक्स हम देते हैं, मजे करे वो, ऐसे कैसे चलेगा, नहीं चलने देंगे हम। साथ ही साथ उन्होंने लोगों के सामने नए विचार दिए, स्वतंत्रता और समानता। उन्होंने एक नया मॉडल पेश किया कि समानता होने से समाज में चाहे वो राजा हो चाहे वो रंक हो, सबको एक समान अधिकार होने चाहिए और कुछ अधिकार सबके पास होने चाहिए, कुछ हद तक स्वतंत्रता होनी चाहिए। लोगों को लगा क्रांति होगी तो ये हमें मिलेगा, यानी कि एक तरीके से ये कह सकते हैं कि फ्रांस की क्रांति में दार्शनिकों की बड़ी भूमिका थी। उंगली इन्होंने की थी कि ऐसा कीजिए और ये सब कुछ आपको मिलने वाला है। साथ ही साथ तात्कालिक कारण की बात करें कि उस वक्त ये सब कुछ तो था, पहले गुस्सा था, लेकिन एक चिंगारी चाहिए होती है ना जिसके कारण क्रांति होती है, तो तात्कालिक कारण बोलते हैं उसको, इमीडिएट कोज। इमीडिएट कोज ये था कि सत्रह सौ नवासी में क्योंकि खजाना खाली हो चुका था तो सम्राट ने टैक्स बढ़ाने का विचार किया और उसके लिए उन्होंने तीन एस्टेट, तीनों एस्टेटों की मीटिंग बुलाई। एस्टेट में क्या होता था कि हर एस्टेट के, प्रथम एस्टेट के तीन सौ मेंबर होते थे, द्वितीय स्टेट के तीन सौ मेंबर होते थे, तृतीय स्टेट में छह सौ मेंबर होते थे, सिक्स हंड्रेड मेंबर्स होते थे। उनकी मर्जी से ही उनको बुला करके टैक्स बढ़ाया जा सकता था, ऐसा वहाँ पर नियम था। तो तीनों स्टेट के मेंबर को बुला लिया गया। गड़बड़ थी यहाँ पर, गड़बड़ ये थी कि चाहे मेंबर तीन सौ, तीन सौ उनमें थे और उसमें थर्ड में सिक्स हंड्रेड थे, छह सौ थे, लेकिन वोट सबका एक एक ही माना जाता, जिस साइड में दो उस साइड में मतलब हाँ। तो अब प्रथम और द्वितीय स्टेट को थोड़ी टैक्स देना था, उनको तो हाँ बोलना ही था कि टैक्स बढ़ा दो, डबल बढ़ा दो, ट्रिपल बढ़ा दो, हमें कोई मतलब नहीं है। इस बात से तृतीय के स्टेट है वह नाराज हो जाता है और ये फ्रांस की क्रांति का बड़ा कारण बनते हैं। ओके, तो ये तात्कालिक कारण था। तात्कालिक कारण में हम हेडिंग में लिख सकते हैं करों में वृद्धि करने का निर्णय, जिसके कारण क्रांति भड़क उठती है।
तो ये आपका इस चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। मिड टर्म में ये फाइव मार्क्स में हंड्रेड परसेंट रहेगा और आपके एनुअल एग्जाम में ये नाइन्टी नाइन परसेंट आपके एनुअल एग्जाम में फाइव मार्क्स में रहने वाला है। अब हम थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं चैप्टर को और जानने की कोशिश करते हैं कि फ्रांस की क्रांति के कारण के बाद क्या-क्या घटनाएं होती है, क्या कुछ होता है फ्रांस में। तो क्रांति की शुरुआत कैसे होती है? पाँच मई सत्रह सौ नवासी को, पाँच मई 1789 को लुई सिक्सटीन के द्वारा टैक्स बढ़ाने के लिए एस्टेट जनरल की मीटिंग बुलाई जाती है। यानी कि पाँच मई का दिन होता है, 1789 होता है, तब लुई सिक्सटीन तीनों एस्टेट जनरल की मीटिंग बुलाते हैं। 300 प्लस 300 प्लस 600, ओके, टोटल 1200 मेंबर होते हैं। तृतीय स्टेट के लोगों ने वहां पर एक मांग रखी, एक व्यक्ति एक वोट एक मूल्य, एक व्यक्ति एक वोट एक मूल्य होना चाहिए कि भाई बात बराबरी की होनी चाहिए, ऐसे नहीं कि हमारे पास 600 मेंबर्स है लेकिन वोट हमारा एक ही माना जा रहा है। लुई सिक्सटीन ने इस मांग को नकार दिया। उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता, पहले से जो चलता आ रहा है वही हम जारी रखेंगे। तृतीय स्टेट के लोगों ने विरोध में सदन से वॉक आउट कर दिया। वॉक आउट समझते हो ना, बाहर चले गए कि चलो ठीक है आप कर लो अपनी जो करनी है, हम अपनी करते हैं। 20 जून सत्रह सौ नवासी को वो वर्साय के महल में स्थित टेनिस कोर्ट में जमा होते हैं, यानी कि इतना बड़ा भी नहीं था, वहाँ पे वो 600 लोग जमा होते हैं और खुद को वो नेशनल असेंबली डिक्लेयर कर देते हैं। नेशनल असेंबली मतलब पार्लियामेंट खुद को डिक्लेयर कर देते हैं, उस वक्त नेशनल असेंबली उन्होंने नाम दिया, ओके। और उन्होंने डिमांड की कि जो राजा है उसके अधिकार हैं, राइट्स हैं, उसमें और कमी की जाए, कि सारे डिसीजन वो अकेले क्यों ले, जो स्टेट्स के मेंबर्स हैं वो कुछ डिसीजन लेने चाहिए, ओके। और यहीं पर यानी कि गर्मा गर्मी तो बढ़ चुकी थी, टेम्परेचर बढ़ना शुरू हो गया था, लग रहा था कुछ होके रहेगा। एक और चीज़ हो जाती कि इधर फसलों के नष्ट होने के कारण अनाज के दामों में काफ़ी वृद्धि हो चुकी थी उसी समय में, और पेरिस में ब्रेड की दुकानों पर लूटमार आरंभ हो गई थी। देखिए कितने बड़े हालात खराब हो चुके थे, कितने ज़्यादा, कि ब्रेड की दुकानों पर लूटमार शुरू हो गई थी खाने के लिए। और राजा ने सेना को कूच करने का हुक्म दिया कि पेरिस की तरफ जाइए, और उधर कुछ अफवाहें भी फैल जाती है। अफवाहें ये फैल जाती है कि सेना है वो आ रही है गांव की तरफ और ऑर्डर दिया गया कि फसलें नष्ट कर दी जाए, लोगों को भूखे मरने दिया जाए। बस लोगों ने भी कूच करना शुरू कर दिया और 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को, जिस दिन क्रांति की शुरुआत होती है, लोगों ने बास्तील के किले को ध्वस्त कर दिया और वहाँ पर जितने भी बंदी थे, हालांकि बहुत कम थे, उनको छुड़वा लिया। और इस तरीके से ये क्रांति की शुरुआत होती है, फ्रांस की क्रांति की शुरुआत होती है। तो ये सब कुछ होता है फ्रांस की क्रांति में। बहुत अच्छे तरीके से उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा और मज़ेदार लगा होगा। ये आपका लगभग आधा चैप्टर हो चुका है। इजी है ना? बिल्कुल इजी है।
अब हम प्रश्नोत्तर की बात करते हैं। आज की इस वर्कशीट में हमें कुछ आसान से इजी से वर्क क्वेश्चंस दिए गए हैं। टोटल जो क्वेश्चन हमें मिले हैं वो फाइव क्वेश्चन दिए गए हैं। पहला जो प्रश्न दिया गया वो देखिए कि सत्रह सौ नवासी में फ्रांस का राजा कौन था, तो वो थे लुई सिक्सटीन, लुई सोलवा। ओके, उसके बाद सेकंड जो प्रश्न दिया गया, दूसरा प्रश्न हमारा रहेगा, एस्टेट जनरल की बैठक क्यों बुलाई गई थी? तो एस्टेट जनरल की बैठक बुलाई गई थी नए कर लगाने के लिए, क्योंकि कर लगाने से पहले एस्टेट जनरल की सहमति आवश्यक होती थी, यानी कि वोटिंग करवाई जाती थी। दो स्टेट जिसके पक्ष में होते थे वही निर्णय माना जाता था। उसके बाद तीसरा जो हमारा क्वेश्चन बनता है, तृतीय स्टेट के लोगों ने खुद को क्या घोषित कर दिया था? तो तृतीय स्टेट के लोगों ने खुद को नेशनल असेंबली घोषित कर दिया था। उसके बाद फोर्थ जो क्वेश्चन बनेगा वो भी हमारा इजी रहेगा, लोगों ने बास्तील के किले को ध्वस्त क्यों कर दिया था? तो लोगों ने बास्तील के किले को ध्वस्त क्यों किया था ये हमें बताना है। तो राजा लुई सोलहवें ने सैनिकों को पेरिस में कूच करने का आदेश दिया, क्योंकि दंगे भड़क रहे थे, जिससे लोगों को, इस बात ने लोगों को नाराज़ कर दिया। उन्हें लगा कि मतलब राजा हमारे ऊपर ही सैनिकों से आक्रमण करवा रहा है। ओके, तो लोग नाराज़ हो गए, उन्होंने बास्तील के किले को ध्वस्त कर दिया उसी गुस्से में। और ये बास्तील का किला था वो राजा की शक्ति का प्रतीक था, मतलब बास्तील के किले का ध्वस्त होने का मतलब था राजा के शासन का ध्वस्त हो जाना। उसके बाद नेक्स्ट जो फिफ्थ हमारा क्वेश्चन बनेगा, देख लीजिए फिफ्थ हमारा क्वेश्चन बनता है कि तृतीय स्टेट के लोगों ने क्या मांग रखी। ये जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में नहीं आने वाला है। तृतीय स्टेट के लोगों ने क्या मांग रखी थी, यह मांग वर्तमान सामाजिक और राजनीतिक परिस्थितियों से किस प्रकार संबंधित है? तो तृतीय स्टेट के लोगों ने मांग रखी थी कि एस्टेट वार मतदान की बजाय एक व्यक्ति एक वोट की मांग की थी, यानी एक व्यक्ति का एक वोट होना चाहिए। ओके, ये मांग थी तृतीय स्टेट के लोगों की, थर्ड स्टेट के लोगों की। वर्तमान में एक व्यक्ति एक वोट एक मूल्य समाज में लोकतंत्र और समानता का अधिक का आधार है। तो ये हमारा वर्तमान से इसका क्या लेना देना, लेना देना इस मांग का, कि जैसे वो मांग की गई थी, आज ये सबसे महत्वपूर्ण मांग है, मांग नहीं अधिकार है हमारे पास कि एक व्यक्ति एक वोट और एक मूल्य होता है। इसी के कारण डेमोक्रेसी टिकी हुई है, इसी के कारण समानता का हमें अधिकार मिला हुआ है। हमारे देश में चाहे वो पीएम हो या पीएन हो, सबको एक समान वोट का अधिकार मिला हुआ है, चाहे वो अंबानी हो, अडानी हो, चाहे वो मिडिल क्लास फैमिली से कोई हो, सबको एक समान वोट का अधिकार मिला हुआ है, जो उस वक्त नहीं था किसी के पास। तो ये थी हमारी आज की बेहद आसान वर्कशीट जो काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हमने डिस्कस किए, हालांकि क्वेश्चंस इतने इंपॉर्टेंट हमने डिस्कस नहीं किए, कंटेंट इंपॉर्टेंट था। उम्मीद करता हूँ ये वर्कशीट, आज का कंटेंट आपको अच्छे समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करने के साथ साथ अपने नए फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.